महालक्ष्मी नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम सुरेश्वरी हरिप्रिय नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम दयानिधि। नमस्कार, देश विदेश से देख रहे सभी दर्शकों को मैं हूं Mohit Kamal Shrimali और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। हम बात कर रहे हैं लक्ष्मी पूजन के सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त की। यह एपिसोड खास तौर पे आपकी इस शंका को दूर करने के लिए है, या ये कहूं कि आप में जो जिज्ञासा है कि कब प्रदोष काल होगा, मुहूर्त क्या होगा, शुभ चौघड़िया क्या होगा, स्थिर लग्न में पूजा का समय क्या है, इन सभी बातों पर इस समय हम चर्चा करेंगे। और इसे ध्यान से समझने की जरूरत है और चाहें तो नोट कर लीजिए। अगर नोट नहीं कर सकते तो मैं कोशिश करूंगा स्क्रीन के साइड में आपको मुहूर्त दिखाया जाए ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सकें अपने जो भी पंडित जी हैं जिनके द्वारा आप कोई पूजा करवाएंगे या स्वयं करेंगे, तो उसके लिए आपके पास में सही गणनाएं हो। और वहीं अगला एपिसोड और बना रहा हूं जिसमें आपको यह बताऊंगा कि पूजा विधि क्या होती है। अब आपके घर को लक्ष्मी प्रिय बनाने के लिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। जैसे कि आप जानते हैं कि दीपावली, यहां पर दीपावली कह रहा हूं, 12 नवंबर रविवार के दिन है और इनकी पूजा शाम के समय में, प्रदोष के समय करना यह सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, या ये कहें कि ये एक नेसेसिटी है, रिवाज है। प्रदोष काल में स्वाति नक्षत्र में और चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे, तो ऐसे में सबसे पहले शुरुआत जो है वो हम ये जान करके करेंगे इस एपिसोड में कि समृद्धिवान बनने के लिए क्या-क्या करना आज के दिन सूर्योदय के साथ में जरूरी है। एक एक करके आपको बात बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा और इनको सिर्फ सुनना नहीं है बल्कि करना जरूरी है। दीपावली के दिन सुबह के समय सबसे पहले किसी को 9 किलो गेहूं ये आपको दान करना है। फिर सुबह के समय शरीर पर तेल की मालिश के बाद में स्नान करनी है, क्योंकि नरक चतुर्दशी ये भी सुबह के समय ही रहेगी 12 तारीख को। तो ऐसे में जो आप इसको कहिए रूप चतुर्दशी कहिए, नरक चतुर्दशी कहिए, तो ऐसे में अपने शरीर पर तेल की मालिश करके फिर नहाना चाहिए है। तो आज यही आपको सुबह के समय करना होगा सूर्योदय के साथ में। ऐसा माना जाता है कि अगर आप ये उपाय करें तो धन की हानि नहीं होती, सौंदर्य में भी निखार आता है। फिर सुबह नहा धोकर के घर के मुख्य द्वार पर आपको पहुंचना है। कुमकुम से स्वास्तिक का चिन्ह अपने घर के दरवाजे पर बनाना है और चावल की एक ढेरी पर एक सुपारी पर कलावा बांध दीजिए। कलावा क्या कहते हैं? जो ये हाथ में पहना जाता है, इसे कोई मौली कहता है, कोई कलावा कहता है। इसे आपको उस सुपारी पर बांधना है और उसके बाद में उस चावल की ढेरी पर रखना है।
ये धन प्राप्ति का एक विलक्षण प्रयोग है। और दीपावली के दिन सुबह सुबह शिवलिंग पर तांबे के पात्र में जल और केसर मिलाकर के आपको शिवलिंग पर अर्पित करना है। फिर तेल का दीपक अपनी पूजा घर में आपको प्रज्वलित करना है। इस दीपक में एक लौंग डाल करके हनुमान जी की आरती कीजिएगा। फिर दीपावली के दिन झाड़ू आपको जरूर लेकर के आना चाहिए। अगर आपने धनतेरस पे ला दिया है तो दीपावली के दिन लाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि धनतेरस पे लाया हुआ झाड़ू और ज्यादा शुभ माना जाता है। पर अगर आप लाना भूल गए हैं या फिर इस बात से वंचित थे, अज्ञानतावश कहें, तो आज के दिन सुबह के समय आप झाड़ू अवश्य खरीद करके लेके आ जाएं। पूरे घर की सफाई जो है वो इस नए झाड़ू से ही की जाएगी। और झाड़ू का काम जब हो जाता है तब इसको सामने रखना या गेट के पीछे रखना, खड़ा रखना, ये सब नहीं करना है, बल्कि ऐसी जगह रखें जहां पर कोई भी घर में आता है तो उन्हें दिखाई ना दे, छिपा करके रखना है। बेसिकली इसकी बात यह है। फिर दीपावली के दिन किसी भी मंदिर में यहां आप झाड़ू भेंट कर दीजिएगा। सुबह के समय पत्नी के साथ में विष्णु लक्ष्मी के मंदिर में जाकर के माता लक्ष्मी जी को पोशाक अगर आप भेंट कर सकते हैं तो जरूर कीजिएगा। और खुशबूदार गुलाब की धूप जो होती है वो प्रज्वलित कर उनकी आरती करें। आप सुगंधित धूप बत्ती जो कहते हैं वो भेंट भी कर सकते हैं मंदिर में, इसमें कोई भी रोक रुकावट नहीं है। फिर दीपावली के दिन सुबह के समय गन्ने को या फिर गन्ने की जड़ जो है उसको घर पे जरूर लेकर के आना चाहिए, क्योंकि रात में लक्ष्मी पूजन के समय इसकी भी पूजा होती है और धन संपत्ति में यह वृद्धि करता है। अगर संभव हो सके तो दीपावली के दिन किसी तालाब या फिर नदी में मछलियों को आटे की गोलियां बना करके खिलाएं। इस पुण्य कर्म से बड़े से बड़े संकट जो है वो आपके दूर हो जाते हैं, टल जाते हैं। फिर दीपावली के दिन शाम के समय पीपल वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक आपको प्रज्वलित करना है और घर वापस आ जाना है। आपको ऐसा करने पर पीछे मुड़कर के वापस उस दिए को देखने की जरूरत नहीं है। यह प्रयोग जो है दीपावली के बाद में हर शनिवार को अगर आप नियमित रूप से करें, नियम बना लें, तो इससे लाभ आपको बहुत ज्यादा हो सकता है। फिर बात आती है दीपावली के दिन ही पूर्वजों का पूजन भी करना चाहिए, धूप और भोग अर्पित करना चाहिए है। अब यहां पे जो पूर्वज कह रहा हूं ये वो है जो हमारे साथ में इस संसार में अब नहीं है, पर उनका आशीर्वाद आज भी हमारे ऊपर है, हमारे परिवार पर है। प्रदोष काल के समय हाथ में मशाल या फिर दीपक आप लेकर के पितरों को मार्ग दिखा सकते हैं। ऐसा करने से पूर्वजों की आत्मा को शांति और मोक्ष की प्राप्ति होती है। घर में स्थित तुलसी के पौधे के पास में दीपावली की रात में आपको दीपक प्रज्वलित करना है और तुलसी को वस्त्र अर्पित करने हैं, यानी कि चुनरी जो होती है वो आपको उन्हें पहनानी है।
जो लोग धन का संचय बढ़ाना चाहते हैं उन्हें हर दीपावली पर अपनी तिजोरी में, अलमारी में, कैश बॉक्स में नया लाल रेशमी कपड़ा बिछाना चाहिए। इसके प्रभाव से धन का संचय बढ़ता है। महालक्ष्मी का ऐसा फोटो या फिर मूर्ति आप वहां पे रख सकते हैं उस तिजोरी में जहां लक्ष्मी बैठी हुई हो, स्थिरता हो, तो इससे भी लक्ष्मी आपके घर में, आपकी तिजोरी में, आपकी धन संपदा में स्थिर रहेंगी। अब बात आती है लक्ष्मी पूजा की, पूजन के विशेष मुहूर्त की। माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए इस दिन को बहुत बहुत ज्यादा शुभ माना जाएगा और घर में सुख समृद्धि बनी रहे और माता लक्ष्मी स्थिर रहे। इसके लिए दिन भर मां लक्ष्मी का उपवास रखने के उपरांत सूर्यास्त के पश्चात प्रदोष काल के दौरान स्थिर लग्न वृषभ में या फिर यह कह सकते हैं सिंह लग्न में स्थिर लग्न वृषभ आता है। इस स्थिर लग्न में माता लक्ष्मी, भगवान गणेश जी के साथ में माता सरस्वती, धन के देवता कुबेर महाराज और माता काली की पूजा करनी चाहिए है। फिर आधी रात या अर्धरात्रि जिसे कहा जाता है, जब तेरह तारीख लग जाएगी तब सिंह लग्न का मुहूर्त आएगा, तो उसमें भी आप पूजन कर सकते हैं क्योंकि वो भी स्थिर लग्न है। अब बात आती है मेन मुहूर्त की। जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूं नोट कर सकते हैं तो नोट कर लीजिए, नहीं संभव होता तो मैं कोशिश कर रहा हूं अपनी टीम को बहुत अच्छे से समझाऊंगा कि साइड स्क्रीन पे आपकी सुविधा के लिए मुहूर्त जरूर लिखें। अमावस्या आरंभ जो होगी 12 नवंबर 2023 को दोपहर में दो बजकर के पैंतालीस मिनट से होगी और अंत जो है वो 13 नवंबर 2023 को दोपहर में दो बजकर के छप्पन मिनट पर होगा। अब लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त, दीपावली पर प्रदोष काल में लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त 12 नवंबर रविवार के दिन है और यह शास्त्र सम्मत बात कह रहा हूं। प्रदोष समय जो है शाम के समय पांच बज के छियालीस मिनट से 5:46 पीएम यहां से लेके रात के आठ बज के पच्चीस मिनट तक है। शुभ चौघड़िया मुहूर्त शाम के समय पांच बज के छियालीस मिनट से नौ बज के चार मिनट तक है। अमृत का चौघड़िया नौ बज के चार मिनट से दस बज के तिरालीस मिनट तक है बारह तारीख की ही रात को। तो वृषभ स्थिर लग्न शाम के समय में छह बजे से लेकर के सात सत्तावन तक है। और फिर जब बात होती है सिंह स्थिर लग्न की, तो ये अर्धरात्रि में होगा जब तेरह तारीख लग जाएगी। ये बार-बार आपको समझा रहा हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। बारह तारीख की रात हुई, बारह बज गई। अब तेरह तारीख जहां शुरू होती है तो वहां पर बारह बज के अट्ठाईस मिनट से दो बज के तिरालीस मिनट तक यह सिंह स्थिर लग्न है जिसमें पूजा की जा सकती है। कुल मिलाकर के बात यह कहूंगा कि पांच बज के छियालीस मिनट शाम के बारह तारीख से रात्रि, अर्धरात्रि तेरह तारीख की दो बज के तिरालीस मिनट तक लक्ष्मी पूजन किया जा सकता है। यह समय सर्वश्रेष्ठ रहेगा। आपको इतनी जानकारी इस वजह से दे रहा हूं क्योंकि आपका कहीं ना कहीं हितैषी हूं, दोस्त हूं, परिवार वाला हूं। यही चाहता हूं कि जो भी इस एपिसोड को देख रहा है वो सही समय पर शुभ मुहूर्त में पूजा करें और लक्ष्मी का आवाहन करें। स्थिर लक्ष्मी उनको आशीर्वाद प्रदान करे और अष्ट लक्ष्मी यानी कि लक्ष्मी के आठों ही रूपों की उन्हें प्राप्ति हो। मैं हमेशा एक चीज कहता हूं, जब भी कोई चीज अच्छी लगे, ज्ञान जो है, ये ज्ञान ही है जो मैं आपके साथ में बांट रहा हूं, कैलकुलेशंस है। मैं थर्ड जनरेशन हूं इस एस्ट्रोलॉजिकल फैमिली का। हर किसी की एक्सपर्टीज से, उनके मार्ग दिखाने से आज इस मुकाम पे पहुंचा हूं जहां पे हर किसी की मैं मदद कर सकता हूं। पहले क्योंकि यूट्यूब नहीं हुआ करता था, टीवी हुआ करता था तो टीवी पे आते थे। अब यूट्यूब है, हर किसी के हाथ में है। आपको एक समय नहीं है निर्धारित कि इस समय ही देखना होगा वरना चीज छूट जाएगी। तो इन सभी सुविधाओं को देखते हुए यूट्यूब चैनल आपके लिए बनाया गया और इसके अंदर मैं इतनी सी ही आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये अच्छा लगे तो अपने परिवार के साथ में जरूर इसे शेयर कीजिएगा ताकि हर किसी को मालूम चल सके कि सही समय क्या है पूजा करने के लिए। तो वहीं इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कीजिएगा। आप और आपके परिवार को हमारे परिवार की ओर से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। हमेशा की तरह प्रार्थना यही रहती है कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।